नमस्कार, मैं संजना, स्वागत है आप सभी का Asia News India में। महाराष्ट्र के बाद क्या अब झारखंड की बारी है? बीजेपी घोटाले में आईएएस पूजा सिंघल के नपते ही बीजेपी झारखंड में नई सरकार बनाने की दिशा में चल पड़ी थी। खुद के नाम खदान अलॉट करके भ्रष्टाचार का रिकॉर्ड बनाने वाले मुख्यमंत्री को सत्ता से उतार बीजेपी सरकार में बैठ जाती, मगर मौका राष्ट्रपति चुनाव का आ गया है। झारखंड में ऑपरेशन कमल की जल्दबाजी से बात बिगड़ जाती, जहां आदिवासी को राष्ट्रपति बनाकर गुजरात के चुनाव में आदिवासियों को बीजेपी की ओर खींच लाने की कोशिश है, वहां आदिवासी मुख्यमंत्री हटते ही शहदत की सियासत फिजा में फैल जाती। फिर वो बात झारखंड से नहीं बनती जो महाराष्ट्र में बन गई। 18 जुलाई को राष्ट्रपति चुनाव है। चुनाव के ऐलान के समय कमतर दिख रही बीजेपी महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन से न सिर्फ सहज हो गई है, बल्कि जीत के अंतर को बड़ा करने में लग गई है। महाराष्ट्र में ऑपरेशन कमल की जीत से एक झटके में बीजेपी के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के हक में प्रत्यक्ष दिखने वाले 50 विधायक और एक सांसद का वोट चला आया है। महाराष्ट्र में Eknath Shinde की सरकार बनने से एनसीपी और कांग्रेस विधायक दल में भी खलबली मच गई है। उसका प्रत्यक्ष लाभ द्रौपदी मुर्मू को ही मिलना है। नामांकन के समय उम्मीद से बंधे प्रतिपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा के हलक का पानी अब सूख रहा है, लेकिन राष्ट्रपति पद के लिए विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा के गृह प्रदेश झारखंड में सांसद की स्थिति बनी हुई है। राज्य में यूपीए की साझा सरकार है। आगुआ झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता hemant soren हैं। उनकी एक टांग सियासत में तो दूसरी ईडी और सीबीआई के मुकदमे में जा फंसी है। वह चाहकर भी सिन्हा के हक में मतदान करने का फैसला नहीं सुना पा रहे हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री सोरेन को इसकी परिणति का भान है। महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रदेश में जिस रास्ते बीजेपी की सरकार बनी है वह देख और समझकर नतीजा जानते हैं। इसलिए राष्ट्रपति समर्थन के नाम पर इधर-उधर की बात करते हुए दिल्ली जाकर गृह मंत्री अमित शाह से लंबी मुलाकात कराए हैं। इस मुलाकात को इसलिए भी महत्वपूर्ण माना जा रहा है कि अतीत में hemant soren की राजनीति बीजेपी के सहारे ही चमकी है। वह 2009 में पहली बार विधायक बने। 2010 में मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा की सरकार में रघुवर दास के साथ उप मुख्यमंत्री बना दिए गए। 15 जुलाई 2013 को लालू यादव की आरजेडी और कांग्रेस की मदद से पहली बार मुख्यमंत्री बने। वह लगभग वैसा ही ऑपरेशन था जैसा कि महाराष्ट्र में शरद पवार ने बीजेपी से अलग लेकर Uddhav Thackeray को मुख्यमंत्री की कुर्सी तोहफा में दिला दी थी।
धन्यवाद। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बने रहिए न्यूज़ इंडिया के साथ।